बॉलिवोट में सूपर हीरो के नाम से मशूर हो चुके एक्टर सोनु सूद ने बीते दिनों से अपनी दर्या दिली दिखा कर हर देश वासी का दिल जीत लिया है दरसल सोनु सूद इन दिनों उन लोगों की सहायता के लिए सड़क पर उतरे हैं जो पैदल अपने घर जा रहे थे सोनु सूद इस वक्त कोरोना को लेकर चल रहे लोगडाउन के दौरान मुंबई में फसे अलग-अलग राज्यों के प्रवासी मश्दूरों को अपने अपने घरों तक पहुचाने को लेकर खबरों की सुर्कियों में बने हुए है सोनु सूद ने अब तक 12,000 से अधिक मश्दूरों को उनके घर पहुचाया है उन तमाम मश्दूरों के लिए सोनु किसी मसीहा से कम नहीं है सोनु ट्विटर के जरिये भी ऐसे लोगों से जुड़े हुए हैं जो घर जाने के लिए बुरी तरह परिशान हो चुके हैं इसी बीच उनके काम से खुश होकर उनके एक फैन ने उन्हें सरकार से पद्म भूशन देने की मांग कर दी है इसके बाद से अब आक्टर को पद्म भूशन देने को लेकर सोशल मीडिया पर खूब चर्चा हो रही है इसे लेकर उनका रियक्शन भी लोगों का दिल्च होने वाला है सोनुसूत के काम से कायल हुआ उस व्यक्ति ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को टैक करते हुए टूइट किया इस महामारी संकट में प्रवासी श्रमिकों के लिए मसीहा बने सोनुसूत को पद्म भूशन के लिए सरकार से मांग करता हूँ सोनुसूत की दर्या दिली पर लोग उनकी तारीव करते नहीं ठक रहे है कोई उनके लिए कविता लिख रहा है तो कोई उने भगवान का दर्जा दे रहा है वही अब बिहार में उनकी मूर्ती तक बनाने की बात सामने आई है हाल ही में ट्विटर पर प्रफुल कुमार नाम के शक्स ने सोनुसूत की नेक दिली से खुश होकर ट्वीट किया मिहार के सिवान जिले में उनकी मूर्ती बनवाने के लिए लोग तैयारी कर रहे है सोनुसूत ने पिछले दिनों अपने पैत्रक राजय पंजाब के डॉक्टरों को 1500 PPE के टोप लग्द कराई थी सोनुने मोहीम की शुरुवात करनाटक के 300 लोगों से की थी उसके बाद उत्तर प्रदेश, जारखंड, ओडिसा, यूपी बिहार आदी से अब तक 12,000 लोगों को उनके घर तक पहुंचा चुके हैं सोनुने बताया कि उनकी टीम फ्रवासी मजदूरों का पता लगाने में जुटी हुई है इमेल भी आते रहते हैं और फोन कॉल्स के जरिये भी वो लोगों की मदद करते हैं और पिहार कि दार और अजगा आजगार मास की देरें अटार ऑट की डरह दाना प्लीस प्लाद आए अचर प्लाण बेडियो सब्सक्राइब लोगों